Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी Indian economy का चैप्टर नंबर वन पढ़ रहे पढ़ रहे थे और आज उसी को पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम क्या था गाइस? चैप्टर का नाम था Indian economy on the eve of independence. इसमें हमने काफ़ी सारी नेगेटिव चीज़ें देखी थी कि भाई ब्रिटिशर्स ने इंडिया के लिए ये ख़राब किया, वो किया, इंडिया को आके लूट कर ले गए, बहुत चीज़ें देखी, राइट। आज हम उनके बारे में कुछ अच्छा देखेंगे कि उन्होंने कुछ अच्छे काम किए। नहीं गाइस, उन्होंने कुछ अच्छे काम नहीं किए थे, लेकिन इंडिया वालों ने उसका फिर भी बेनिफिट उठा लिया था। यानी कि उन्होंने करा तो अपने बेनिफिट के लिए था, लेकिन उसका अंत में हमें बेनिफिट हुआ। सो गाइस आज का टॉपिक है positive contribution of British government, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन हमारी Indian economy के लिए रहा। तो सबसे पहले guys, self sufficiency in food grain production. अब सेल्फ सफिशिएंसी का मतलब होता है कि हम आप अपने आप में इतने सफिशिएंट हो चुके हैं कि हमारे पास सारे के सारे जो खाने के ग्रेन्स होते हैं, मतलब लाइक अनाज जो होता है, जिसे हम अनाज कहते हैं, वो बहुत मात्रा में प्रोडक्शन हो रहा था कि हम खा भी सकते हैं और बचा भी सकते हैं। जबकि पहले क्या होता था गाइस कि हम उतना ही उगाते थे जितना हमारे लिए ज़रूरी हो, लेकिन आज की डेट में क्या हो रहा था, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट थी कि भाई अब तो हम इतना प्रोडक्शन कर पा रहे हैं कि हम उस चीज़ को यूज़ भी कर लें और उसके बाद बच भी जाए, यानी कि खा भी लिया, कंजम्पशन भी कर लिया, फिर भी बच गया। तो ऐसा क्यों हो पाया? क्योंकि ये लेके आए थे guys commercialisation. Due to commercialisation, commercialisation में क्या किया इन्होंने, वो चीज़ों के प्रोडक्शन पर जोर दिया जो मार्केट में बिक सकती है, यानी कि हम लोगों को बोला कि वो चीज़ें प्रोड्यूस करो जो मार्केट में बिक सकती है। हालांकि इसमें इनका बेनिफिट था गाइस, क्योंकि इन्होंने हमें कॉटन, जूट, ऐसे कुछ चीज़ें हैं जिस पर बहुत फोर्स करके हमसे वो बनवाए गए थे। कॉटन की खेती करवाई गई, जूट की करवाई गई, क्यों? ताकि उस वो ये ब्रिटेन ले जा सके, वहाँ पर इनकी प्रोडक्शन में काम आ सके, इनकी चीज़ें बन सके, इनके फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज बन सके। तो कहीं ना कहीं इनके कमर्शियलाइजेशन में हमारे फूड ग्रेन को भी बेनिफिट हुआ और हम फूड ग्रेन में सेल्फ सफिशिएंट हो गए, यानी कि अब इतना था कि खाएंगे भी और बचाएंगे भी। सेकंड गाइस क्या हुआ, बेटर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। ये तो हम लोग आज भी कहते हैं गाइस कि उस समय पर इन लोगों ने रोड्स बनाने में, आर थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, रोड्स बनाने में एंड गाइस रेलवे, ठीक है, रेलवे में तो आज भी हमारे इंडिया में फुल नेटवर्क है रेलवे का, हम उसे यूज़ करते हैं, right. So better means of transportation, road and railway सबसे ज़्यादा जाना जाता है। और गाइज ये किसने बनाया था, 1850 में, आपको याद होना चाहिए, 1850 में रेलवे आया था। कौन लेके आया था? ब्रिटिश गवर्नमेंट लेके आई थी। तो उसका बेनिफिट भी हम इंडिया वालों को मिला है। आज भी रेलवे है और उसका हम भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। तो हमें बेटर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन्होंने दे दिया है अनजाने ना अनजाने में, क्योंकि इन्होंने ये भी अपने बेनिफिट के लिए बनाया था, बता दूँ, ताकि सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचा के ये बेच सके, ठीक है।
थर्ड है गाइस चेक ऑन फेमिन, यानी कि कई जगह पर जैसे अकाल पड़ जाता है, सूखा पड़ जाता है, जिसे हम ड्रॉट कहते हैं, कि भाई वहाँ पर बारिश नहीं हुई तो खेती नहीं हो पाई, फूड ग्रेन्स नहीं है, तो इसमें हम रोड एंड रेलवे का आ, क्या कहते थे, हेल्प लेते थे ताकि हम वहाँ तक फूड ग्रेन को पहुँचा पाए। तो चेक ऑन फेमिन्स भी तभी पॉसिबल हो पाया जब रोड एंड रेलवे बना। तो कहीं ना कहीं ये एक positive contribution road and railway की वजह से ही हमें यहाँ पर मिल पाया। फोर्थ है guys shift to monetary economy. सबसे पहले तो हमारे पास था बार्टर सिस्टम, एक, एक हाथ दे और एक हाथ ले में हम सामान देते थे और सामान ही लेते थे, तू मुझे जूता दे मैं तुझे चप्पल दूंगा, है ना। लेकिन अब इनों के उससे क्या हुआ, ये मॉनेटरी ले आए, मनी ले आए, भाई पैसे दो और चीज़ें खरीदो। तो आज भी हम लोग यही कर रहे हैं, पैसे देते हैं तब सामान आता है। भैया अगर आप दुकान वाले को जाके बोले भैया चावल ले ले आटा दे दे, तो आज के टाइम में तो वो नहीं होगा। चेंज किसने किया? इन लोगों ने किया, अपने बेनिफिट के लिए किया था, बट आज हम इसका बेनिफिट उठा रहे हैं क्योंकि बार्टर सिस्टम आज के टाइम में बिल्कुल ही ना के बराबर है, ख़त्म ही हो गया है। सो, हमें एक मॉनेटरी इकोनॉमी में इन्होंने शिफ्ट कर दिया था। कैसे? पैसा लाकर। तब तो भाई सोने के सिक्के चलते थे, चांदी के सिक्के चलते थे, आज तो हमारे वो छोटे-छोटे सिक्के और रंग बिरंगे नोट आ गए हैं, कोई बात नहीं, बट हमें एक मॉनेटरी इकोनॉमी में शिफ्ट किया। इसके बाद है गाइस इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप। भाई इन्होंने इतना अच्छा सेटअप कर दिया था, आज भी आप दिल्ली में आओगे तो कनॉट प्लेस देखोगे, इनका ही बनाया हुआ है। तो काफ़ी अच्छा जो ये तो मैं एक कंस्ट्रक्शन की बात कर रही हूँ, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन या एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप होता है गाइस कि इन्होंने पूरा हमें एक तरीके से इंस्टीट्यूट प्रोवाइड किया था पॉलिटिशियंस का, जो हमारे पॉलिटिशियंस को बाद में हेल्प मिली कि किस तरीके से हमें इकॉनमी को चलाना है। इवन हमारे लॉ एंड ऑर्डर भी गाइस ब्रिटिश पर डिपेंड होते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें जो हमें नहीं समझ आती हम ब्रिटिश गवर्नमेंट के लॉ एंड ऑर्डर की बुक को चेक करके देखते हैं। तो ये भी हमें कहाँ से मिला? ब्रिटिशर्स से मिला। हालांकि उन्होंने जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम बनाया था कि किस तरीके से दिल्ली से बैठकर वो हर जगह पर कंट्रोल कर सकते हैं, उसका बेनिफिट बाद में हमारी गवर्नमेंट्स ने उठाया। तो हमें ऑलरेडी एक सेटअप मिल गया था कि अब हमें बनाने की नीड नहीं थी। सो गाइज ये कुछ पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। और गाइज कहीं पर भी डाउट है तो इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey, पूछ सकते हो, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। और अगर ये वीडियो समझ आई है, पसंद आई है, तो please like share and comment करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें guys for more new videos, bell icon को प्रेस करें। Thank you.